हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग सभी को। तो आज के दिन की शुरुआत हो चुकी है, दिन शुरू हो गया है मेरा। तो आज देखते हैं क्या मेरा डेली रूटीन में रहता है, क्या विशेष स्पेशल काम मैं करने वाली हूँ। थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ अलग तो हर दिन करना पड़ता है, कुछ ना कुछ। तो आज के दिन की मैं क्या स्पेशल करने वाली हूँ, चलो देखते हैं। आ, कुछ जो है घर का काम डेली का तो होता ही है, कुछ अलग सा काम जो है वो करते हैं। अपने दिन की शुरुआत करते हैं। बहुत सारे काम हमें सुबह से शाम तक करने होते हैं। आ, तो नाश्ता वास्ता हो गया है मेरा सुबह मॉर्निंग का, और अब और काम भी करने हैं। और सुबह सुबह मैं जो है बाहर से निकल के आई हूँ। बाहर मौसम आजकल बहुत अच्छा हो रहा है, बीच में गर्मी ज़्यादा हो गई थी, पर आजकल फिर से मौसम जो है थोड़ा नॉर्मल है। बाहर ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं, बढ़िया सी धूप भी आई है और अच्छा लग रहा है। थोड़ी देर धूप में भी खड़े हो गए। वैसे दिन में तो थोड़ी धूप तेज़ है, पर जो है दिन में धूप तेज़ है, पर अभी जो है मौसम अच्छा है, हवा चल रही है बढ़िया सी। शाम को भी फ़ैन भी तेज़ में चला के नहीं हो रहा, ऐसे ही चल जा रहा है काम। देखो बढ़िया सी मेरी प्लांट हो रहा है यहाँ पर। और अब मेरे बाकी दिन की शुरुआत हो रही है। बाहर हरियाली भी अच्छी लग रही है। बैक उससे दिखाऊं तो बढ़िया सी हवा चल रही है, खूब बढ़िया सी। ये मेरा स्नेक प्लांट है, बढ़िया सी हवा चल रही है। आ, ये देखिए। और आज के दिन की शुरुआत सुबह सुबह कूड़ा गाड़ी आई है और मैं आई हूँ बाहर को कूड़ा डालने के लिए। कूड़ा गाड़ी में कभी कभी आती है, हर दिन तो आती नहीं है, एक दिन छोड़ के एक दिन आती है। तो मैं इसमें आई हूँ कूड़ा डालने के लिए।
और कल मैं लेके आई थी जो है सीजन के पहले आम। कई दिनों से सबकी तबीयत ख़राब चल रही थी, लेकिन इस बार फ्रूट लेके आई आम। तो मैंने सोचा कि कुछ mango recipe बनाई जाए। तो ये जो स्टार्टिंग के मैंगो हैं, वैसे खाने में उतने अच्छे नहीं लगते हैं, इनसे अगर mango shake वगैरह कुछ बनाया जाए तो वो ज़्यादा टेस्टी लगता है। मुझे तो खाने में भी अच्छा लगता है। ऐसे ये सीधे खाने में इनका, क्योंकि इतने मीठे होते नहीं हैं अभी, तो ये मैंगो मैं लेके आई हूँ। तो मैंने सोचा आज इसकी कुछ रेसिपी बनाई जाए। तो इसके लिए मैं सबसे पहले जो है मैंगो को छील लेती हूँ बढ़िया ढंग से। छील के इनके टुकड़े काट के बिल्कुल इनका जो पल्प है वो निकाल लेती हूँ। फिर देखिए कि मैं इसका आज क्या टेस्टी टेस्टी बनाने वाली हूँ। मैंगो मैंगो की रेसिपी आज मेरी बनने वाली है। बच्चे भी खुश, मैं भी खुश, पेट भी खुश, सब खुश। तो इसलिए मैंने सबसे पहले मैंगो को अच्छे ढंग से धो के रख लिया था, ठंडे कर लिए थे क्योंकि गर्म जो है ये थोड़ा नुकसान देता है, तो फ्रिज में रखे हुए थे ये दो दिन से।
तो अब इनको मैं पूरा इनका पल्प मैंने निकाल लिया है बढ़िया ढंग से छील छील के। और अब पल्प पूरा निकाल के, क्योंकि इनका पल्प बहुत आसानी से, ये वाले जो मैंगो होते हैं इसमें बिल्कुल वो तो रेशा तो होता नहीं है, बिल्कुल भी नहीं, पल्प ही होता है तो बड़ी इजीली वो निकल जाता है आसानी से तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। पर ये थोड़ा मीठा कम होता है तो अब इसको निकाल के मैं तैयारी कर रही हूँ बनाने की। चलो किचन में चलते हैं। तो यहाँ देखो सबसे पहले मैंने इसमें भगोने में डाल दिया है पानी और इसको बनाने के लिए, और इसमें पानी जब थोड़ा सा गर्म हो गया तो इसमें डालूँगी मैं मिल्क पाउडर। इसमें मिल्क पाउडर से मैं मैंगो के साथ में बनाने वाली हूँ तो मेरे पास मिल्क पाउडर था ताकि उसकी जो टेक्सचर है वो थोड़ा अच्छा हो सके। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने मिल्क पाउडर का यूज़ किया है। इसे अच्छे ढंग से बना के थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा इसको बनाने के बाद इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रखना पड़ेगा। तो थोड़ा कम हो गया है तो थोड़ा और डाल के मैं इसको अच्छा सा बना लेती हूँ इसका टेक्सचर। ये थोड़ा सा जब पक जाएगा थोड़ा सा, हल्का, इसको ज़्यादा पकाना नहीं है, बस थोड़ा सा मिला लेना। और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। इधर मैंगो का जो पल्प है उसे मैं मिक्सचर में जो है ब्लेंड कर लेते हैं। इसको मिक्सचर में डाल के थोड़ा सा मैं बचा लेती हूँ, क्योंकि मुझे मैंगो की दो अलग अलग रेसिपी बनानी है, तो थोड़ा सा मैंगो मैं बचा लूँगी। और इसको थोड़ा सा इसमें डाल के इसके साथ ये डालेंगे जो मिल्क का हमने बनाया था, मिल्क पाउडर का टेक्सचर, उसको डालेंगे। थोड़ा सा शुगर उसमें ऐड करेंगे और थोड़ा सा मेरे पास थी दूध की मलाई रखी हुई थी, तो वो मैंने उसमें ऐड किया है ताकि उसका जो टेक्सचर है वो थोड़ा क्रीमी ज़्यादा हो जाए, बढ़िया सी। तो मेरे पास मिल्क आइस का जो है मलाई पड़ी हुई थी क्रीम, वो मैंने डाला है। थोड़ी सी शुगर उसमें ऐड करेंगे और वो जो मिल्क का हमने बनाया था मिल्क पाउडर का, वो हम उसमें, ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है, इसको इसमें डाल के फिर सब चीज़ को अच्छी ढंग से मिक्स करके फिर हम इसको मिक्सचर में बढ़िया ढंग से ब्लेंड कर लेंगे। तो जो है हमारी मैंगो की बढ़िया सी बनने वाली है टेस्टी सी आइसक्रीम मैं बनाने वाली हूँ इसकी। तो इसको मिक्सचर में पीस कर कुछ ना कुछ खुरापाती दिमाग घर में चलते रहना चाहिए, खाली नहीं बैठना चाहिए व्यक्ति को। तो इसलिए अब देखो मेरे पास एक डब्बा था, आइसक्रीम इस सीजन में अभी लाए नहीं है तो कोई डब्बा भी नहीं है, तो ये वाला डब्बा जो था मेरे पास इसी में मैं जमाने के लिए इसको रख देती हूँ। काफ़ी अच्छा टेक्सचर लग रहा दिखने में तो, तो इसको डाल देते हैं और इसको फिर रख देंगे कम से कम आठ नौ घंटे के लिए इसको जमाने के लिए हमें रखना पड़ेगा, तभी ये बढ़िया सा जमेगा। तो इसको बढ़िया सा बंद करके इसको रख देती हूँ फ्रिज में, जो कि जम जाएगा। तो बढ़िया सी हमारी होममेड आइसक्रीम बिल्कुल तैयार है, सस्ते से सस्ते में, बिना किसी बाहर की सामग्री के, घर की जो इजी हमें सामान अवेलेबल है उसमें हमने बना दिया है आइसक्रीम और इसको रख दिया है फ्रिज में जमाने के लिए। और जो बचा हुआ है उससे अब मैं बनाने वाली हूँ mango shake. जो बचा हुआ मैंगो जो है और उसमें थोड़ा सा और मिल्क ऐड करके इसे बनाने वाले हैं। इसमें थोड़ा सा दूध डाल के और थोड़ा सा इसको थोड़ा और अगर ठंडा करना है तो हम इसमें थोड़ी सी ठंडा पानी या फिर थोड़ा सा आइस क्यूब वगैरह डाल सकते हैं। और उसके बाद इसको ब्लेंड करके इसका बने बनेगा हमारा mango shake. तो अभी मैं इसको बना के रख लेती हूँ। अभी घर में कोई है नहीं तो इसको फिर शाम को सबको सर्व किया जाएगा। बना के मैंने रख दिया है।
अब शाम को मैंने इसको सबको सर्व किया बढ़िया सा mango shake. सीजन में आज पहली बार, इस सीजन का पहली बार मैंने mango shake बनाया है। कई बार घर में बनाती रहती हूँ, पर इस सीजन में पहली बार बनाया है क्योंकि कई दिनों से मौका ही नहीं मिला था कुछ लाने का और टाइम भी नहीं हो रहा था, तो बहुत दिनों के बाद मौका मिला है कि मैं कुछ बनाऊँ। तो आज मैंने कई दिनों सबको खांसी वांसी चल रही थी, तो इसलिए भी ठंडा हम लोग खा नहीं रहे थे इतना, तो आज सोचा कि अब ज़्यादा लालच आ गया, अब इसलिए सोचा कि अब थोड़ी कोई बात नहीं, थोड़ी खांसी भी चलेगी। और इसके साथ में ऊपर से mango shake में ऊपर से लाई हूँ मैं मदर डेयरी की आइसक्रीम बढ़िया सी। इस आइसक्रीम को आ, ये देखिए आइसक्रीम को, इसके साथ आइसक्रीम का फ्लेवर जो है वो काफ़ी अच्छा लगता है। mango shake के साथ आइसक्रीम डाल के खाने में भी काफ़ी अच्छा लगता है। तो अब मैं ये सबको सर्व करने वाली हूँ और सब बड़े चाव से, क्योंकि पहला पहला है सीजन का, बाद बाद में तो सबका मन भर जाता है फिर। तो ये खाने में टेस्टी है, आप भी टेस्ट करिए, कैसा लगा बताइएगा। ये mango shake हमारा रेडी है आज का। और अब मैंगो आइसक्रीम को देखते हैं। कई आठ सात आठ घंटे हो गए हैं और मेरी मैंगो आइसक्रीम देखते हैं कैसी हुई है। वाह, ये तो काफ़ी क्रीमी है, बहुत अच्छी जम भी गई है और क्रीमी भी हुई है। ऐसा नहीं कि काफ़ी इसमें वो कम है, मतलब ऐसा बिल्कुल पत्थर जैसी नहीं बनी है, बल्कि ये अच्छी बनी है, क्रीमी क्रीमी। निकालने में पता चल रहा है कि काफ़ी क्रीमी बनी है, क्योंकि मैंने इसमें मलाई काफ़ी डाल दी थी और साथ में इसमें जो है मैंने मिल्क जो पाउडर था वो उसका भी जो टेक्सचर काफ़ी गाढ़ा बनाया हुआ था, तो इस वजह से ये काफ़ी क्रीमी बनी है, जो कि खाने में काफ़ी सॉफ्ट होगी। तो ये बहुत अच्छी बनी है। तो आज का आज का मेरा जो था ये ये <laughs> एक्सपेरिमेंट घर में जो करती रही मैं, वो अच्छा रहा। खाने में होप कि सबको अच्छा लगेगा। And thanks for watching.